ताजा तरिन खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर देखते हैं तो हमारे पेज को लाइक करें मैं हूँ स्लामुदिन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम से इनकाउंटर स्पेसलिस्ट परदीफ सर्मा ने महाराष्ट पुलिस सेवा से इस्तीफा दे दिया है इंकाउंटर स्पेशलिस्ट प्रदीफ सर्मा ठाने क्राइम ब्रांच में तैनात थे जिन्होंने अपने वरिष्ट पुलिस अधिकारियों को अपना इस्तिफा सौपा है आपको बता दें कि इंकाउंटर स्पेशलिस्ट परदीप सर्मा कई कुख्यात ग्रैंगेश्टरों का इंकाउंटर किया है माना जा रहा है कि परदीप सर्मा अब राजनीती में कदम रखेंगे और अगामी विधान सभाज चुनाओं में सिवशेना के टिकट पर चुनाओं लड़ सकते हैं परदीप सर्मा ने 1983 में पुलिस सेवा ज्वाइन की थी मगर 1990 के दसक में परदीप सर्मा समेत मुंबई के क्राइम ब्रांच के कुछ पुलिस अधिकारियों को अंडर वर्ड का सफाया करने के लिए फ्री हैंट किया गया था इन पुलिस अधिकारियों को इनकाउंटर स्पेसलिस्ट माना जाता था 300 से भी जादा गैंगेश्टरों का इनकाउंटर का भी रिकॉर्ड बनाया गया प्रदीप शर्मा को 2008 में लखन भईया फरजी मुठभेड में शामिल होने के आरोप में निलंबित किया गया था इस मामले में 13 पुलिस कर्मियों की गिरफतारी भी हुई थी लंबे समय के बाद 2013 में प्रदीप शर्मा ने फिर से पुलिस सेवा जोईन की मगर अब प्रदीप शर्मा ने इस्तिफा दे दिया है और राजनीती में जाना तैमाना जा रहा है तमाम खबरों को जानने के लिए देखे लिए प्रहाटेंग्स